नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिमन्यु और बहुत लोगों की रीचेबिलिटी, मैं ये कोई फेमस तो नहीं हूँ बट जितने भी छोटे मोटे हमारे मतलब हैं और कुछ लोग हमें जानने लगे हैं जिन्होंने मेरे को अप्रोच किया है और एक आधी कमेंट वगैरह भी दी है। तो मतलब अगर जैसे हम पढ़ते हैं कि दो या दो से अधिक लोगों को हम ज़्यादा ही बोला जाता है, राइट, बहुत ही बोला जाता है। तो वही सीन सिनेरियो है कि कुछ रिक्वेस्ट आई, कुछ कमेंट्स आई, तो उनके बिहाफ पे मैं ये नेटवर्क इंजीनियर लोग बनना चाहते हैं और उसी के बारे में बहुत चीज़ें पूछते हैं। तो भाई थोड़ी सी गुड और थोड़ी सी बैड चीज़ें मैं इसके बारे में बताता हूँ, प्रोफाइल्स के बारे में। और अगर आपको अच्छी नहीं लगे तो प्लीज़ मुझे बता देना, बट मैं एक डार्क साइड भी बताऊँगा और मैं I am will be open, okay. तो जैसे स्टार्ट करते हैं, एक सेकेंड यार। तो जैसे नेटवर्क प्रोफाइल के अंदर लोग आना चाहते हैं, नेटवर्क इंजीनियर बनना चाहते हैं, लेकिन मुझे नहीं पता यार, मैं कोई किसी को गलत नहीं बोलूँगा, लेकिन कहीं पे मिसगाइड भी मिलती है और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। सब बोलते हैं CCNA कर लो, CCNP कर लो, फिर CCNA के बाद ऐसा उनको जब कोई CCNA वो करने को बोलता है तो उस केस में क्या बोलते हैं कि मतलब CCNA कर लो आप, जॉब लग जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। लेकिन जब जैसे ही वो फीस जमा कर देते हैं या फिर CCNA पढ़ने लग जाते हैं तो उनको बोला जाता है अरे नहीं नहीं, इसके भी आप पे जॉब नहीं लगेगी, आपको CCNP भी करना पड़ेगा, और अगर आप हमारे से CCI तक अगर हमारे यहाँ पे पढ़ेंगे या फिर CCNP तक हमारे यहाँ पे पढ़ेंगे तो हम आपको प्लेसमेंट भी करवा देंगे, आपके इंटरव्यू भी करवाएंगे और आपकी प्लेसमेंट भी करवाएंगे। तो ये भी एक ट्रैप है। जो नेटवर्क इंजीनियर का एक रोड मैप है वो इतना आसान नहीं है और एक उससे मतलब वो इतना मुश्किल भी नहीं है, उसमें दोनों चीज़ें हैं, है ना। क्योंकि ट्रैपिंग जो होती है कि स्टडी लेवल वाली ट्रैपिंग मैं बता रहा हूँ कि आप CCNA करने जाओगे और CCNP करने जाओगे तो आपको ये ट्रैप होते हैं कि आप उतने कोर्स तक हमारे साथ रहोगे तो हम आपकी प्लेसमेंट कराएंगे, तो उससे क्योंकि उनका भी बेनिफिट है, वो अच्छे खासे चार्जेस आपसे लेते हैं। फिर CCNA पे सर्टिफिकेट वगैरह पे वो लोग होता है कि आप नहीं कर पाओगे तो आप हमें 5,000 रुपये ज़्यादा दे दीजिए, 3,000 रुपये ज़्यादा दे दीजिए, हम आपको सर्टिफिकेट भी करवा देते हैं। सेम सिनेरियो वो लोग करते हैं। और जब आप CCNA कर लेते हैं, CCNP कर लेते हैं, तो आपको माइंड वॉश करते हैं आपको और आपको बोलते हैं कि अरे नहीं नहीं, ऐसे में जॉब नहीं लगेगी, ये नहीं हो पाएगा और वो नहीं हो पाएगा, और वो आपसे पैसे मांगते हैं या प्लेसमेंट के लिए बोलते हैं कि हमें आप इतने पैसे दे दिए, आपकी प्लेसमेंट करवा देते हैं। मैं सबको नहीं कहूँगा, लेकिन कुछ जेन्युइन बंदे भी होते हैं कि जो प्रॉमिस करते हैं वो लोग वो काम भी करते हैं। लेकिन यार एक बहुत बड़ा ट्रैप है, ठीक है, इसमें बहुत सारे स्टूडेंट फंसते हैं और उसमें भी मतलब बहुत प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो प्लीज़ उन सब को अवॉइड करें और वाइजली चुने। पढ़ाई के लिए मैं मना नहीं कर रहा हूँ, आप पढ़ाई कीजिए, कहीं से भी आप पढ़ सकते हैं, लेकिन ऐसे ट्रैप में प्लीज़ ना फंसे और ना ही उस पर ध्यान दें। फिर दूसरा जो ट्रैप होता है इस network engineer map road map के अंदर कि आप जब CCNA करते हैं या कुछ भी आप करते हैं कि हमारी जो मेंटलिटी है, इंडियन मेंटलिटी है, जो हमें बचपन से सिखाई गई है कि हमने ये चीज़ कर दी, और मतलब एक हवा रहती है कि आप ये कर लोगे तो ये बन जाओगे, ये कर लोगे तो वो, भाई जब वो कर लेते हैं ना घंटा नहीं बनते और मतलब कुछ नहीं बनते हैं भाई। और उसके बाद जो है ना प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है कि अरे भाई जॉब नहीं लग रही है ये वो, और हम उसमें ना एक कॉम्प्रोमाइज़ भी करना चाहते हैं क्योंकि एक माइंड सेट हो जाता है कि यार ये करने के बाद तो जॉब लगनी चाहिए थी। तो उस केस में क्या होता है कि यार बंदा कहीं पे भी ज्वाइन कर लेता है, क्योंकि बहुत सारी कंपनियां ना भाई सी बना देती हैं, क्या बोलती हैं कि हम आपको नेटवर्क इंजीनियर दे रहे हैं पोस्ट, लेकिन वो नेटवर्क इंजीनियर के बहाने पे ना आपको कहीं का नहीं छोड़ते हैं। वो कहीं का इसलिए नहीं छोड़ते कि ना तो आप डेस्कटॉप सपोर्ट में रहते हो, ना आप सर्वर सपोर्ट में रहते हो, ना ही आप नेटवर्क में रहते हो। आपको एक फायरवॉल दे देंगे, छोटे 4-5 स्विच लगाए होंगे, उनमें कभी मैनेजमेंट उनको करनी नहीं है। और फिर जो यूजर्स हैं वो, क्योंकि जॉब का एक लालच होता है, आपको बोलेगा वो अरे नेटवर्क इंजीनियर हम तो पोस्ट दे रहे हैं आपको, फिर आपको तो ये हमारा इतना काम रहता नहीं है, आपको तो ये सारी चीज़ें भी करनी पड़ेंगी, है ना। तो ये भी एक ट्रैप है कि वो कोई प्रोफाइल ही नहीं है यार, वो सारे काम करा देते हैं। आप कहीं पे जाओगे, इंटरव्यू दोगे कि जी मैं तो नेटवर्क इंजीनियर, वो भी देखा जी पोस्ट है नेटवर्क इंजीनियर की, फिर वो बोलेगा राउटर कॉन्फ़िगर किया, जी नहीं मैंने कभी नहीं किया, मैंने बस ट्रेनिंग में किया था। स्विच कॉन्फ़िगर किया, जी नहीं स्विच कॉन्फ़िगर नहीं किया। और ऐसी भी सिचुएशन होती है कि जहाँ आप ज्वाइन करोगे, क्योंकि उनको चाहिए होता है सस्ते बंदे, 10,000 15,000 20,000 वाले, ठीक है, और वो स्विच रखते हैं चूतिया, सॉरी <laughs> माफ़ी चाहूँगा, वो स्विच रखते हैं घटिया स्विच रखेंगे जो सिर्फ प्लग इन होते हैं, और वो उनमें कोई कॉन्फ़िगरेशन होती है, इवन मैनेज भी नहीं होते हैं। और गीगाबाइट तो अब लगाने लगे, लेकिन वो गीगाबाइट तक भी स्विच नहीं लगाना चाहते हैं, तो वो भी एक बहुत बड़ा ट्रैप है। और उसमें आपको नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर, नेटवर्क इंजीनियर की जॉब दे देंगे, सब कुछ कर देंगे वो, लेकिन वहाँ पे घंटा भी काम नहीं रहेगा। और आप जो है ना जब HCL, TCS, wipro या किसी भी बड़ी कंपनी जो एक कोर नेटवर्किंग के लिए जो प्रोफाइल होगी, वहाँ पे जब आप इंटरव्यू देने जाओगे, आप बोलोगे अरे सर राउटर नहीं आता मेरे को, तो ट्रेनिंग में किया था सर, सर उसमें किया था, लैब में किया सर, लाइव नहीं किया। और फिर उसके बाद आप उसको सिनेरियो भी नहीं समझा पाएंगे कि हाउ आप नेटवर्क डिजाइन कर रहे हैं, आपने कैसे नेटवर्क बनाया हुआ है, तो वो भी आप चीज़ नहीं बता पाओगे, है ना। तो ये भी एक ट्रैप है, सेकंड ट्रैप है जिसमें इंसान फंसता है अपनी जॉब के चक्कर में। तो यहाँ पे मेरी यही सलाह है कि प्लीज़ अगर आप नेटवर्किंग में आना चाहते हैं तो प्लीज़ आप जो है आप कोर नेटवर्किंग में जाइए। आप अगर बाई चांस ऐसे ट्रैप में फंस भी गए हैं, मैं नहीं कहता कि फंस जाओ, कोई बात नहीं, पैसे सबको नीड है, बट 6 महीने से ऊपर मत रुकना। अपने आप को प्रॉमिस करना, जो जब पहले दिन जाओ ज्वाइन नहीं करना, अपने आप को प्रॉमिस करना कि मैक्सिमम 6 मंथ, और 6 मंथ इतने ट्राई करना, इतना पढ़ना ट्राई करना कि आपको कोर नेटवर्किंग मिले, ठीक है ना भाई। इन सब दो ट्रैप में बिल्कुल मत फंसना, ये मेरी एडवाइस है। बाकी आप लोग समझदार हैं, कोई ऐसी बात नहीं है।
फिर देखो एक्चुअल रोड मैप आपको बताता हूँ जो एक जेन्युइन है। आप CCNA पढ़ो, एक CCNA entry level है यार, ये आजकल हवा भी बन गया है और नीड भी है, it's normal thing, ठीक है। CCNP भी पढ़ो, मैं मना नहीं करूँगा, कुछ भी पढ़ो आप, सर्टिफिकेट करो, कोई दिक्कत नहीं है, बट आप अपना 100% दो, आप पढ़ाई करो। उसके बाद ये नहीं यार चुटकियों में जॉब नहीं लगती है, कोई आपको फ्रेशर को कोई चांस नहीं देना चाहता, बड़ी कंपनियां ही देती हैं जहाँ पे आपको अच्छी नॉलेज आपको दिखानी हो। तो बहुत लोग फेक सर्टिफिकेट भी बना, एक्सपीरियंस भी बना देते हैं, बट ठीक है वो लास्ट ऑप्शन है, बट कोई बात नहीं, बट आपको अपने तरफ से जेन्युइनली ट्राई करना चाहिए और जेन्युइनली ही आपको अपनी जॉब्स पे अप्लाई करना चाहिए। और यार ऐसा नहीं होता है कि आप आपने जॉब अप्लाई करी, वो बहुत रेयर केस होता है कि आपने फर्स्ट जॉब अप्लाई करी और आपको कॉल आ गई और आपने ज्वाइन कर लिया, ठीक है, और आपको अच्छी प्रोफाइल भी मिल गई। भाई 100 अप्लाई करने पड़ते हैं, 50-60 का रिस्पॉन्स आता है या 10 का रिस्पॉन्स आता है, 4 उनमें से कॉन्टैक्ट करते हैं। यार ये एक बहुत लंबी प्रोसेस, उसमें पेशेंस नहीं खोना चाहिए, आपको नॉलेज पे ध्यान देना चाहिए। आपकी जितनी चीज़ें आप क्लियर होंगी फर्स्ट L1 के लिए, वो सारी चीज़ें आपके अंदर होनी चाहिए, तभी आप जो है कर पाओगे और तभी आप उसके अंदर सक्सेस हो पाओगे। और जो मैं बता रहा हूँ थर्ड टैब वाली जो मैं बात बता रहा हूँ कि अगर आप उस कंपनी में ज्वाइन भी कर लेते हैं जहाँ पे जो मैंने बताया सेकंड नंबर पे, तो घबराने का नहीं, उसमें प्रॉमिस करना खुद को कि 6 महीने के अंदर निकल जाऊंगा, अपनी कोर में ही जाऊंगा, मैं यहाँ इसका एक्सपीरियंस इकट्ठा नहीं करूंगा, एक ऐसा मेंटलिटी रखना है ना। तो ये भी एक प्लस पॉइंट है। और आप पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है, CCNP, CCNA, CCNP, CCIE, जो आपका मन करे, मैं कोई ऐसा स्पेशल सजेस्ट नहीं कर रहा इसमें। आप पढ़िए और दिल लगा के पढ़िए और उसमें तैयारी कीजिए, ठीक है। और अगर आप एक्सपीरियंस होल्डर हैं तो भाई देखो आपको भी नॉलेज है, सारी चीज़ें हैं, तो आप पढ़िए आगे, जितना नेटवर्किंग के अंदर जितनी आप अपनी स्किल्स इन्हेंसमेंट करोगे, सिंपल सी बात होती है कि स्किल इन्हेंसमेंट करना, आप क्या काम करो डजंट मैटर, लेकिन आपको अपनी स्किल्स इन्हेंस करनी होती है कि अरे भाई ये चीज़ भी सीख लेते हैं, इस तरीके का एक माइंडसेट रखना होता है। 3 महीने, 4 महीने, 5 महीने आप खुद को रिलैक्स दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके बाद भी आपको काम करना चाहिए और कुछ ना कुछ सीखता रहना चाहिए। CCNA का रोड मैप यही है, कोई किसी में आप ग्रेजुएट हो अच्छी बात, अभी ग्रेजुएशन बहुत ज़रूरी है, तो ग्रेजुएशन करने के बाद आप आराम से कीजिए। और देखो सर्टिफिकेट डजेंट मैटर, कुछ भी मैटर नहीं करता, मैटर करता ही आपकी नॉलेज। जो अब जब आप इंटरव्यू, अगर आप कहीं पे इंटरव्यू के लिए पहुंचे ना, तो समझ लेना आप कैपेबल हैं, और इंटरव्यू में आपको जो वो पूछे सब कुछ आपको बताना, इतना ही अच्छी आपकी तैयारी होनी चाहिए। ये एक सिंपल सा नेटवर्क इंजीनियर का रोड मैप है, इसके अलावा कुछ नहीं है। और आपकी एज कुछ से कोई मैटर नहीं करता भाई, आपकी नॉलेज से मैटर करता है। और अगर एक सिंपल एग्जांपल दूं, मुझे कोई बंदा चाहिए तो मैं अगर किसी को हायरिंग करूंगा तो मैं उससे ये एक्सपेक्ट करता हूँ उसको जो चीज़ें मैं मैं उसको एक बार एक चीज़ बोलूँ तो उसको पल्ले पड़ना चाहिए, ये नहीं कि मुझे उसको पूरा एक्सप्लेन करना पड़ेगा, मैं उसको पूरा बोर्ड पे एक एक चीज़ समझाऊंगा कि ऐसे सब नेटिंग होती है, ये सुपर नेटिंग होती है, ये क्लास मेरे को ये इस क्लास का आईपी मुझे यूज़ करना और इस क्लास का आईपी यूज़ करके मुझे ये सब नेटिंग करनी और मुझे ये सब नेट मास्क की ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, तभी आप कामयाब हो पाओगे, ये मेरी गारंटी है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई लाइक किए बिना मत जाना और कमेंट मुझे ज़रूर बताओ करके, मुझे रिव्यू सुन रहे हैं आप लोगों के, मुझे बताइए कि आजकल क्या चल रहा है, आप क्या फेस कर रहे हैं। हम वो चीज़ मैं वीडियो में फेस टू फेस आके वो डिस्कस करूँगा और जो भी सॉल्यूशन मेरे से बन पाएगा, जो कोई एडवाइस मेरे को देनी है मैं ओपनली दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है भाई, ठीक है। और भाई मेरी बस ये रिक्वेस्ट है कि किसी ट्रैप में ना फंसे, do not be stuck in any trap, ठीक है। और नॉलेज और हार्ड वर्क यही एक काम करती है भाई, और कुछ भी काम नहीं करता। और आपका कहीं भी कॉन्टैक्ट है कुछ भी, I am not saying anything, मैं एक सिंपल सा रास्ता बता रहा हूँ, आपकी नॉलेज और आपकी मेहनत काम आती है। आपको अच्छा है जिसको मौका मिल जाए भाई अच्छा, लेकिन जिसके पास कुछ नहीं है तो प्लीज़ अपनी नॉलेज पे और अपने आप पे बिलीव करें और पॉजिटिव रहें। एकदम से कुछ नहीं होता भाई, 2 महीने भी वेट कर सकते हो, 3 महीने भी करने पड़ सकते हैं, लेकिन तीनों महीने नॉलेज गेन, अगर एक महीने में 10 पॉइंट आते हैं तो 2 महीने में 20 आने चाहिए और 3 महीने में 30 पॉइंट तक नॉलेज इंक्रीज होनी चाहिए। ये मैं बोलता हूँ, ये मेरा कहना भी और मेरे जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं या जितने मैंने सीखा जिनसे, उनका सबका यही कहना है कि आपका इनहेंसमेंट होनी चाहिए। और इंटरव्यू रिजेक्शन का मतलब ये नहीं होता कि जॉब नहीं मिलेंगे, आपको ढूंढना है कि गलती कहाँ पे है, वर्चुअल बनानी है, हर चीज़ करनी है और स्टे स्ट्रोंग, ठीक है, स्ट्रोंग रहने का अपने को, उसके अलावा अपन को कोई रोक नहीं सकता फिर, ठीक है। ऑल the best guys. और रोड मैप में यार देखो, आपने सोच रहे हो कि मैं कुछ बताया नहीं हूँ, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है भाई, मैंने जो चीज़ें हैं वही बताई हैं। CCNA में आपको बहुत अच्छी नॉलेज मिलती है जब आप पढ़ते हो तो, और आप कैपेबल भी होते हो। अगर आप उसको CCNA को यहाँ पे फिट करते हो तो उससे अच्छा रोड मैप आपके लिए कोई नहीं है, सिंपल सी बात है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।